हमारे देश में और मुशेस्त है हमारे प्रदेश में लगबग 70 प्रशद बच्चे हैं वो सारभ जने गवर्मेंट इस्कूल में पढ़ते हैं कि अशे हैं वो स्कूल बेस्ट बेस्ट बच्चों के ऊपर अधारत ओन गोईंग असेस्मेंट की प्रोसेस के ऊपर है कि बच्चों के कोगनिटिव साइको सोशल फिजिकल डवलपमेंट के जो असपेक्ट्स हैं उनके लिए भी वहां पर आनकूल पातरन मिल सकें इन 2010 बोथ UNICEF and Rajasthan government did a tripartite agreement a new scheme of CCE would be developed implemented in 60 schools tested thoroughly to evolve the assessment process methods formats that has the potential to bring about a larger change राजिस्थान में जिस तरह से इस प्रोग्रेम को चलाया जा रहा है उसमें child-centered pedagogy जिसमें हर बच्चे को focus के जा रहा है और CCE component है इसमें continuously हर बच्चे को evaluate करते हैं और accordingly उसकी remedial strategy भी लगाते हैं ताकि सारे बच्चे क्लास appropriate learning level पे पहुंच सकें बच्चा हमारे पास जब भी स्कूल में admission लेता है कोई पी नया बच्चा आता है न हम लोग उसका एक आधार लेखा मुल्यांकरन करते हैं baseline test लेते हैं उसके आधार पे हम उसका इस तर निर्दारन करते हैं कि बच्चे को कहां से हमको क्या सिखाना है उसके according हम उसके लिए 15 मैं पास टो से लिए 15 जी कि उच्चा इप खरगाए बच्चा उसके समिक्षा करते हैं अगर हमें लग जगता है का स्य क्या यूजना सही छे ना चाही है उस पे कारहे करते हैं भी 15 दिन भार अगले उद देश्यों के यूजना बनाते हैं आ इb पूपर बढ़े पूपर्टन निए प्रॉटन निए प्रॉटन एट स्कूल को पूप पूप पूपराइच पूप हैं, आप पूप पूपर यह जो लिट्रेचर का जो बुनाने का है, एज रिसर्च करके देखते हैं कि इस पर बच्चा कितना सीख पारा है, सहजता से सीख पारा है या नहीं सीख पारा, कुछ रोचक तरीके से इसमें कोई इंबिल्ट और करना है तो उस पर बातचीत करते हैं, जैसे ही इसमें कोई और चीजे या और कोई सुझाव आएंगे, हम इस लिट्रेचर में सामिल करते हुए चले जाते हैं, सिख्छक के डवलपमेंट के साथ रहते हुए टीचर्स को पूरा डवलप करते हैं, अब प्रतेग बच्चे का अलग पॉर्टफॉलियो होता है, क्या काम उसने किया, उसकी क्या कमिया रह गई उसको और आगे क्या आवश्यक्ता है, वो पॉर्टफॉलियो देखके पता चलता है, चेक्लिस्ट के माद् मुल्यांकनों के माध्यम से जो सीखने की प्रोग्रेस उसको दर्च करते हैं. So from 2013 onwards, there was thoughts around how the scaling up should take place. That's when the new strategy of saturating blocks was evolved, that focuses on building the state's capacity in terms of monitoring the project, in terms of providing academic support to teachers that would ensure that the implementation is done very qualitatively. In the year 2014-15, CCE is implemented in the primary section of 20,000 schools, and in the year 2015-16, it's going to go to 45,000 schools. So in the next to next year, it would be exhausted across the state. Both Shikshah Samithi in partnership with the state of Rajasthan has been extremely deliberative in this approach. They've been very single-minded about CCE as a tool. At the same time, they've paid enough attention to be able to not just scale the program, but also scale the impact of the program. I think what the state has done in turn has created a large public good for many other states which are on this journey to be able to learn from and to be able to take forward. So with that, in Rajasthan, the teachers' training and training have been created a lot of backbone. It's also a capacity built in the diet. We are also a state initiative of quality education. through this approach. चल्ष करें दो दोरों का हम करें मुदली को भी कर दोरों को उब हैं कि अग्षागर करें दोरों कि पलादा।